आप सभी दर्सकों का स्वागत है आज हम मकर राशी के जातकों के सुभाव के बारे में बात करेंगे तो आईए शुरू करते हैं मकर राशी के जातक महेंती समर्पित और बफादा होते हैं इनका स्वामी ग्रह सनी होता है जिसकी वज़े से ये महान अनुसासन सील बनते हैं इस राशी के व्यक्ति जिस भी गत्मिधी को चुनते हैं उस छेत्र में सीर्स तक पहुंचते हैं पर अत्यंत साबधानी और द्रश्टी कौन के साथ आगे बढ़ते हैं मकर रासी के जातक अपने द्रश्टी कौन के बारे में सतर्क होते हैं ये अपनी प्रगती और समर्धी को पाने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं और किसी भी तरह के आसान रास्ते से नफरत करते हैं ये कठोर और तंभी माने जाते है पर ये बास्तम में विनम्रे और पोसक विचारधारा के धनी होते हैं जब इनके चरित्र के दूसरे पक्च को देखा जाता है तब इनके प्यार और देखवाल के पक्च का पता चलता है या अपने काम और महातुकंचा के सीर्स तक पहुँचने के लिए छुट्टी के दिन भी कारे करने से घवराते नहीं है ये किसी भी उल्जन को सुलजा देते हैं और अपने लच्चों को पाने के लिए जिद्धी होने की हद तक समरपित रहते हैं ये अपनी कड़ी महनत का फल प्रसिद, प्रतिष्टा और पैसे के रूप में पाते हैं ये महनती, इमांदार, महात्वकांची, धहरेवान और विश्वासनीय होते हैं बकर रासी के व्यक्ति सायधी कभी कोई रियायत बर्थते हों जिससे इनकी महनत में कोई कमी आई ये अनुसासन के साथ सभी कठनाईयों को सहन करते हुए आत्म निहित पद भूरते हैं इनमें करतब्य, निश्वार्थता और भक्ति की भावना होती है ये अपने उद्देश की दिर्टा के लिए प्रसित होते हैं इनका स्वामी ग्रह अध्यात्मिक संगी होता है ये खुद के लिए उच्छ मानक तै करके रखते हैं और अपने निजी इस्थान या खुद के लिए समय को किसी के साथ साध्या नहीं करते हैं अपने लिए समय की खोज में इनके लिजी और सार्व जिनक व्योवार में अंतर के बारे में पता चलता है मकर राशी के व्यक्ति चतुर व्योपारी बन सकते हैं जो जल्दबाजी में नड़य नहीं लेते हैं इनकी महात्वकंचा रह दिया कि इनके जीवन साते भी सफलता की सीडी चढ़ें चाहें वो इसके काविल हो या नहों या सिच्छावित उद्दे योक्रसी प्राचीन वस्तुओं आदिके छेत्र में कार कर सकते हैं इस यह राशी चक्र का सबसे इस्ताई राशी चिन्न है यह अपने सातियों को सुरच्छा आराम और अपने सातियों को चिर इस्ताई समर्थन देता है यह सबसे भरोसे من्थ व्यक्ति होते हैं आज के लिए इतना ही अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे मकर रासी वाले जात्मों को भाग गोदै कब होगा किस साल में होगा और कौन सी रासी वाले जातक इनके अच्छे मित्र बनेंगे और इनके लिए अपयुक्त नोकरी और व्योसाय क्या होगा तो अगला वीडियो जरूर देखें जैस्री राम